ये भारत चीन दोस्ती की नई धुन है इन तस्वीरों को देखकर भला कौन कह सकता है कि दोनों नेता कुछ समय पहले तक बेहत तल्खी के साथ आमने सामने थे सैकड़ों सालों के चीनी इतिहास को समेटे हुबेई म्यूजियम में कलपीय मोधी और शी जिन पिंग मिले तो ऐसे दोनों नेता सभ्यता और संस्कृति के पन्नों को टटोलते हुए आज के वक्त को पढ़ने की कोशिशों में जुटे हैं संग्रहाले के दोरे के बाद दोनों नेताओं के बीच बातचीत हुई यूँ तो इस बातचीत को द्वी पक्षिय वार्ता का नाम नहीं दिया गया लेकिन वहां दोनों देशों के प्रतिनीधियों की मौजूदगी बता रही है कि बातचीत का एजंडा जरूर रहा होगा इस मौके पर मोदी ने नए दौर की साजह सोच का जिक्र किया तो दुनिया को बदल सकने वाले भारत-चीन के पांच तत्वों की भी बात की मैं भारत नूइडिया की बात कर रहा हूं कि इतना समंगत भूमिका वाला हमारी सोच है मैं समझता हूं कि यही तक ताय करता है कि आपका नूइडिया का सपना और हमारा नूइडिया का प्रयास यह अपने आप में बिश्वट में लाप के लिए इससरी दिषा का भरक अरो ज़र सम्सार की स्थामति स्थिलता और समरुति का भारत और चींच रड़ा नहीं है मैं उसमें 5 बहुत पॉजिटिव इलिमेंट देता हूं हमारे बीच की सोच हमारे बीच का संपर्द हमारे बीच का सहयोग हमारे बीच के समाम संकल्थ हमारे बीच के समाम सपने यह पांच अलिमेट ऐसे हैं दो देशों के बीच भरोसा जगाने के लिए ही हो रही इस शकरवारता में भारत-चीन के लोगों के और करीब आने की जरूरत का भी जिक्र हुआ दो कलाम के पच्छड के बाद वुहान का बसंत आया है पहली बार दोनों देशों के नेताओं के बीच शुरू हुई इस अनुपचारिक शकरवारता में कुछ महीने पहले तक रही हर तलखी गाइब है बस बात भरोसे की हो रही है साथ चल कर देश और दुनिया बदलने की हो रही है यूं तो पहले से तैये है कि मोदी के इस चीन दोरे के नतीजे का कोई एलान नहीं होगा क्योंकि यहाँ अनुपचारिक शिखरवारता हो रही है लेकिन मोदी बताना चाह रहे हैं कि भारत चीन के बीच रिष्टे आगे बढ़ रहे है क्योंकि उन्होंने ऐसे ही अनुपचारिक बातचीत के लिए शे जिनपिंग को भारत आने का नियुता दे दिया है